अपील आने वाली थे इस तारीप को हिंद कॉंग्रेश पार्टी के समर्थित प्रत्याशी को बोट देकर अपना वोट सफल बनाए. संभल से मुबारक अली की रिपोर्ट लोगसभख शेत्र संभल से हिंद कांग्रेश पार्टी समर्थित प्रत्याशी फिरोज खान द्वारा जनता से की गई अपील लोगसभख शेत्र संभल से हिंद कांग्रेश पार्टी समर्थित प्रत्याशी के द्वारा वोटों की अपील की गई जिसमें उन्होंने कहा की कि वह अपना मत्दान सोच समझ कर दे, ऐसी पार्टी को अपना मत्दान ना करें, जिसने देश बरबाद कर दिया, उन्होंने बिना किसी का नाम लिये ही कहा कि जिन्होंने अभी तक की सरकार में कुछ भी नहीं किया है, वह आगे क्या करेंगे, उन्होंने जन्ता से अपील की कि वह उन्हें भारी से भारी बहुमत से विजय दिलाएंगे, वह जंता के हित के सभी कार्या करेंगे, उन्होंने कहा कि हमारे द्वारा जो भी वादे किये गए हैं वह सारे पूरे किये जाएंगे. को जिन्होंने संभल को तबाब अरवात कर दिया, संभल के दुश्मनों के खिलाफ, संभल के बच्चों के दुश्मनों के खिलाफ, संभल के नोजवानों के दुश्मनों के खिलाफ, संभल की गंगा जमनी तहजीब के खिलाफ, आपसी सद्वाओं भाई चारे के दुश्मनों के खिलाफ तेस तारीक को आटो रिक्षा के सामने वाला बटन दबाकर हिंदु कॉंग्रेस पार्टी समर्थ सित उम्मीदवार मैं सीरोच खान मुझे को काम्याब बनाएं क्योंकि एक केंडिडेट हैं जिनका राजनीतिक जीवन 47 साल को पार कर चुका है और 47 साल के राजनीतिक जीवन में उन्होंने संभल को तबाही बर्मादी और नफरत के सिवा कुछ नहीं दिया है मैं पूछना चाता हूँ उन्पिट्यासी जी से कि ऐसी कौन सी तबाही बर्मादी आपके हातों संभल की बाकी रह गई थी जो आप पुना चुनाव लो रहे हैं संभल की अवाम से कहना चाहूंगा ये चुनाव इंसानियत और सेतानियत के बीच है इंसानियत को जिंदाबाद करें सेतानियत को मुर्दाबाद करें ये चुनाव नहीं है बलके जिहाद है और जिहाद में मैं संभल के अवाम का समर्थन मांगता हूँ और संभल के दुश्मनों के खाथ में के लिए उनते कहूंगा कि वो मेरा साथ ने, मेरा शायोग करें आने वाली तेहिस तारी को आटो रिक्षा के सामने वाला बटन दबा कर संभल में नई क्रांटी लाएं और सं संभल में टेक्निकल कॉलिज, संभल में मेडिकल कॉलिज, संभल में एकेड्मिये मनाने के लिए मेरा समस्थन करें यही मैं संभल के अवाम से मद्दाताओं से गुजारिस करता हूँ कि आने वाले तेहिस तारी को इस जिहाद में सैथानियों, सैथानियत को के खातने के लि झाल झाल